नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं UP Police Constable 2024 के लिए हिंदी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक अलंकार, जिसकी दोस्तों आज की वीडियो में हम ना तो परिभाषा देखने वाले हैं और ना ही नियम देखने वाले हैं। दोस्तों हम केवल ट्रिक देखने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता है आपका जो एग्जाम है वो 17 और 18 फरवरी को होने वाला है, जिसके लिए टाइम बहुत कम है दोस्तों। तो जब टाइम कम है तो हमें ज़्यादा बेसिक्स नहीं देखने हैं, ज़्यादा उसके अंदर थ्योरी में नहीं घुसना है, उसकी ट्रिक देखनी है, स्मार्ट स्टडी करनी है एक्चुअली। तो दोस्तों हम अलंकार की कुछ ऐसी ट्रिक लेकर आए हैं जिसको देखते ही आप उसको पहचान लेंगे कि ये कौन से अलंकार का उदाहरण है। तो ऐसी ट्रिक लेकर आए हैं दोस्तों कि प्रश्न को देखते ही आप तुरंत उत्तर दे दें उसका दोस्तों। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है, इस टाइप की ट्रिक हम पिछली संधि के लिए भी लाए थे, संधि के लिए भी हम इस टाइप की ट्रिक करा चुके हैं, तत्सम तद्भव के लिए करा चुके हैं दोस्तों। किसके लिए भी? संधि के लिए, तत्सम तद्भव के लिए और समास की ये ट्रिक हम करा चुके हैं दोस्तों। तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप उनको भी जाके देख लीजिएगा। बस पाँच पाँच सात सात मिनट की एक एक वीडियो है, आप पाँच दस मिनट में सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं दोस्तों। एक्चुअली कॉन्सेप्ट क्या, ट्रिक क्लियर कर सकते हैं, जिससे कि अगर एग्जाम में उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से कर देंगे दोस्तों। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज की क्लास दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि मैंने कहा, मैं आज नियम और परिभाषा की बात नहीं करने वाला हूँ, बस इतना बता रहे हैं कि दोस्तों जो अलंकार होता है उसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो क्या होता है दोस्तों? आभूषण होता है। क्या होता है दोस्तों? आभूषण, इसका शाब्दिक अर्थ होता है। बाकी ये अलंकार जो होता है वो तीन प्रकार का होता है, एक अर्थालंकार, शब्दालंकार और तीसरा आधुनिक या पाश्चात्य अलंकार। लेकिन मेनली जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो अर्थालंकार और शाब्दिक अलंकार पूछे जाते हैं। तो दोस्तों हम इन्हीं की बात करने वाले हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं अर्थालंकार दोस्तों। तो अर्थालंकार के भी कई टाइप हैं, तो उन सारे टाइप्स को हम जो इंपॉर्टेंट टाइप्स होते हैं वो सब हम देखने वाले हैं ट्रिक के साथ दोस्तों। तो इनकी क्या पहचान है वो मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले अर्थालंकार का पहला जो पार्ट है वो है उपमा अलंकार दोस्तों। उपमा अलंकार को आप अगर उदाहरण दिया तो देखते ही कैसे पहचानेंगे कि दोस्तों इस उदाहरण में ये जो उदाहरण है वो उपमा अलंकार का है, ये कैसे पहचानेंगे दोस्तों? तो ये बहुत ही आसान ट्रिक से आप पहचान सकते हैं। अगर आपके उदाहरण में योजक चिन्ह के साथ दोस्तों, योजक चिन्ह के साथ, जैसे आपको पता है योजक चिन्ह ये होता है हमारा, योजक चिन्ह के साथ सा, सी, सम, समान, या योजक चिन्ह ना भी हो तब भी सा, सी, सम, समान अगर आ जाए तो वो आपका क्या होगा दोस्तों? उपमा अलंकार आप लगा देंगे तुरंत। बस यही ट्रिक है आपकी। अगर सा, सी, सम, समान अगर आपको उदाहरण में दिख जाए तो आप तुरंत उपमा अलंकार लगा सकते हैं। और अगर योजक चिन्ह के साथ है सा, सी से सम, समान तो दोस्तों तुरंत ही आप लगा देंगे तो वो आपका उपमा अलंकार बिल्कुल राइट हो जाएगा। और दोस्तों आपको कंफर्म कराने के लिए, प्रूव करने के लिए मैं कुछ उदाहरण भी लेकर आया हूँ जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों।
जैसा कि पहला उदाहरण है दोस्तों, मुख चंद्र सा सुंदर, इसमें क्या है दोस्तों, उपमा अलंकार है, उपमा अलंकार है। आप देख सकते हैं इसमें सा, चंद्र सा योजक चिन्ह के साथ भी आ गया दोस्तों, तो वैसे ही आप उपमा अलंकार लगा सकते हैं। अगर केवल सा होता, अगर योजक चिन्ह नहीं भी होता तब भी आप उपमा अलंकार लगा सकते थे दोस्तों। चंद्रमा सा कांति में मृदु कमल सा कोमल महा, इसमें दोस्तों देख सकते हैं चंद्र सा और कमल सा योजक चिन्ह के साथ सा आ रहा है, तो दोस्तों ये भी आपका क्या हो जाएगा, उपमा अलंकार हो जाएगा दोस्तों। इसके साथ ही आरसी से अबर में आभासी और जी आर ई लगे, इसमें भी योजक चिन्ह के साथ क्या है, सी है दोस्तों, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, उपमा अलंकार हो जाएगा। और दोस्तों जैसा कि मैंने बताया सा सी सम समान में से कोई भी आ जाए, जैसे मुख बाल रवि समलाल होकर ज्वाल सा बाधित हुआ, तो दोस्तों ज्वाल सा योजक चिन्ह के साथ सा आ गया और आपका सम भी दिया है, तो आपका ये क्या हो गया दोस्तों, उपमा अलंकार हो गया दोस्तों। अब और एग्जाम्पल देख लेते हैं दोस्तों। कोटिक, कोटि कुलुस सम, कोटि, इसमें भी दोस्तों योजक चिन्ह होगा कुलुस के बाद, कुलुस के बाद क्या होगा, योजक चिन्ह होगा, तो कोटि कुलुस सम वचन तुम्हारा, तो सम आ रहा है दोस्तों, इस वजह से हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, उपमा अलंकार हो जाएगा। पर्वत सा, इसमें भी दोस्तों योजक चिन्ह होगा, पर्वत सा, इसमें सा आ गया दोस्तों, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, उपमा अलंकार दोस्तों हो जाएगा। फिर हमारा आ रहा है क्या, सिंधु सा, सिंधु सा, इसमें भी योजक चिन्ह होगा, अगर नहीं भी है तब भी आप लगा सकते हैं, उपमा अलंकार ही होगा दोस्तों। खुली हुई हवा आई फिरकी सी, फिरकी सी योजक चिन्ह के साथ सी आ गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, उपमा अलंकार हो जाएगा। मखमल के झूमे पड़े हाथों सी टीला, हाथी सी टीला, तो दोस्तों ये भी योजक चिन्ह के साथ सा आ गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, उपमा अलंकार हो जाएगा दोस्तों। तो योजक चिन्ह के साथ सा सी सम समान अगर इनमें से कुछ आता है दोस्तों, या ऐसे ही बिना योजक चिन्ह के सा सी सम समान उदाहरण में आता है, तो आप पंक्ति में अगर आता है तो वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, उपमा अलंकार हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो आप आंखें बंद करके उपमा अलंकार लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो इसका टाइप है वो है उत्प्रेक्षा अलंकार का। तो इसको भी दोस्तों कैसे याद करेंगे, कैसे आप क्वेश्चन को देखते ही इसका आंसर लगा देंगे, वो हम देखने वाले हैं दोस्तों। तो उत्प्रेक्षा अलंकार की ट्रिक कह लो या पहचान कह लो, जो भी चाहे आप कह सकते हो, वो ये है कि जनु जानो जनहु मनु मानो मनहु, इनमें से अगर कोई भी शब्द आपके उदाहरण में आपकी पंक्ति में अगर आ जाए तो दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा दोस्तों। आप तुरंत ही उत्प्रेक्षा अलंकार ऑप्शन लगा सकते हैं दोस्तों। जैसे मुख मानो चंद्र सा, तो ये दोस्तों उत्प्रेक्षा अलंकार का उदाहरण है, आप लगा सकते हो। मुख मानो चंद्र सा, मानो आ गया दोस्तों। ऐसे दूसरा एग्जाम्पल, लागत अबद भयाबन भारी मनहु काल रति अंधियारी, तो इसमें मनहु आ गया, तो ये आपका क्या हो गया दोस्तों, उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया। एक बार फिर से आप देख सकते हैं, जनु जानो जनहु मनु मानो मनहु, जनु जानो जनहु मनु मानो मनहु, अगर इनमें से कोई भी शब्द आपकी पंक्ति में आ जाता है तो वो आपका क्या होगा दोस्तों, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। जैसे आप तीसरा एग्जाम्पल देख सकते हैं, फूल का सकल में ही छाई जनु, ये क्या होगा दोस्तों, जनु रस रसा ऋतु प्रकट बुढ़ाई। तो ये दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, जनु आ गया, इसलिए क्या हो जाएगा दोस्तों, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा दोस्तों। इसके दो तीन एग्जाम्पल और हैं दोस्तों, ये भी आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या है दोस्तों, सोहत ओढ़े पीत पर श्याम सलोने गात, मनहु नीलमणि सैण पर आतप परियो प्रभात। तो दोस्तों क्या आ गया, मनहु आ गया, तो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, उत्प्रेक्षा अलंकार ये आपका हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद चित्रकूट जनु अचल अहेरी, तो इसमें भी दोस्तों अनु जनु आ गया, तो ये आपका क्या हो गया, उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया। फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल, उससे काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा। फिर मानो मानो हवा के जोर से सोता हुआ सागर जगह, तो मानो आ गया दोस्तों, तो मानो आ गया तो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा दोस्तों। तो ये तो हो गई उत्प्रेक्षा अलंकार की ट्रिक। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों अतिशयोक्ति अलंकार की ट्रिक। अतिशयोक्ति अलंकार में क्या है दोस्तों, जहाँ बहुत ही बड़ा चढ़ाकर बात कही जाए, जैसे मतलब कहते हैं ना हम दोस्त अगर आपस में बातें करते हैं तो कोई बड़ी बड़ी बातें करने लगता है तो हम कहते हैं ये फेंक रहा है, तो मतलब वही फेंकने वाली बात अगर आपको किसी पंक्ति में ऐसा लगे कि ये इसमें ज़्यादा फेंका जा रहा है, ज़रूरत से ज़्यादा बोला जा रहा है, जो हो नहीं सकता वो भी बोला जा रहा है, तो वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। जैसे ये चंद्र है, ये चंद्र हो थोड़ी ना सकता है, बट बोल रहा है तो मतलब बड़ा चढ़ाकर बोल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। जैसे चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसे बाल, तो ऐसा तो आपने किसी को नहीं देखा होगा, ऐसा तो नहीं होता है, लेकिन बड़ा चढ़ाकर बोला जा रहा है बहुत ही ज़्यादा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा दोस्तों। और दूसरा तीसरा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सिगरी जल गए निशाचर गए निशाचर भाग। मतलब ये कह रहा है हनुमान की पूंछ में आग नहीं लग पाई और लंका सारी जल गई और निशाचर भाग गए दोस्तों। जब आग लगी उसके बाद जब उन्होंने आग लगाई थी, उनकी पूंछ में जब आग लगी, जब उन्होंने आग लगाई थी उसके बाद तभी तो पूरी लंका जलाई थी उन्होंने, लेकिन इसमें कह रहा है कि उसमें आग नहीं लग पाई और सारी लंका जल गई, तो ऐसा तो नहीं हुआ। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर बात की जा रही है, तो ये हो जाएगा आपका अतिशयोक्ति अलंकार दोस्तों। नेक्स्ट देख लेते हैं, देख लो साकेत नगरी यही स्वर्ग से मिलने गगन जा रही। तो दोस्तों इस साकेत नगरी स्वर्ग थोड़ी ना पहुंच जाएगी, तो ये बड़ा चढ़ाकर बात की जा रही है, तो ये आपका अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा। और वह सूर्य है, तो भाई वो सूर्य थोड़ी ना हो सकता, सूर्य सूर्य ही है, तो बड़ा चढ़ाकर बात की जा रही, तो आपका क्या हो जाएगा, अतिशयोक्ति अलंकार हो जाएगा दोस्तों। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, अब देख लेते हैं दोस्तों रूपक अलंकार। तो रूपक अलंकार भी आसान ही है, लेकिन आपको इससे पहले वो भी अलंकार, इसके पीछे के जो अलंकार हैं वो भी जैसा कि मैंने आपको बताया था, उसमें मैंने आपका पहला बताया था कौन सा भी, उपमा अलंकार। तो उपमा अलंकार की क्या ट्रिक थी दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि योजक चिन्ह के साथ सा सी सम समान अगर कोई आ जाए या सा सी सम समान पंक्ति में आ जाए तो वो आपका क्या होता है, उपमा अलंकार होता है। उत्प्रेक्षा में क्या बताया दोस्तों, जनु जन जानो मनु मन मानो। दोस्तों ये अगर आ जाए तो आपका क्या हो जाएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। सो दोस्तों रूपक अलंकार की ये ट्रिक है, जब दो शब्दों के बीच योजक चिन्ह दिया हो, योजक चिन्ह दो शब्दों के बीच दिया हो और उसके साथ क्या ना हो, सा सी से, जैसे कि आपने उपमा अलंकार में देखा था सा सी से सम समान आ रहा था दोस्तों, तो योजक चिन्ह के साथ सा सी आ रहा था, तो दोस्तों सा सी नहीं होना चाहिए। बाकी अगर दो शब्दों के बीच योजक चिन्ह दिया है दोस्तों, आप योजक चिन्ह को देखेंगे, अगर उसमें योजक चिन्ह दिया है दोस्तों तो वो आपका क्या हो जाएगा, रूपक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में, चरण कमल बंदौ हरि राई, तो दोस्तों इसमें क्या दिया है, योजक चिन्ह दिया है दो शब्दों के बीच, लेकिन सासी से नहीं दिया है दोस्तों, तो ये आपका क्या हो जाएगा, रूपक अलंकार हो जाएगा। और चरण रूपी कमल, तो इसमें भी दोस्तों योजक चिन्ह दिया है दो शब्दों के बीच, सासी से नहीं दिया है, तो ये आपका रूपक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। बीती विभावरी जागरी, इसमें भी दो शब्दों के बीच क्या दिया है, योजक चिन्ह दिया है, ये भी आपका रूपक अलंकार हो जाएगा। मैया मैं तो चंद्र खिलौना लय हूँ, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लय हूँ, इसमें भी योजक चिन्ह दिया है दोस्तों दो शब्दों के बीच, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, रूपक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। मुख चंद्र है, तो दोस्तों जैसा कि ये तो आप देखेंगे, अगर इसके साथ ही किसी के समान की बात कर दी, कर दी जाए कि मुख चंद्र है, तो वो क्या हो जाएगा दोस्तों, रूपक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। अब नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट हमारा आता है विभान, विभावना अलंकार दोस्तों। कौन सा, विभावना अलंकार, इसको देख लेते हैं। तो विभावना अलंकार की ट्रिक क्या होती है दोस्तों, वो भी हम बता देते हैं। जिसमें ऐसा लगे कि बिना कुछ किए सब कुछ हो जा रहा है, मतलब आपने किया कुछ नहीं, आपने कोई मेहनत नहीं की, मतलब आपने कोई मेहनत नहीं की लेकिन फिर भी वो काम हो जाए। जैसे कि मेरे कान्हा की कृपा से सब काम हो रहा है, मेरे नाथ की कृपा से सब काम हो रहा है, मतलब हमने कोई मेहनत नहीं की, बस भगवान की कृपा से सारा काम हमारा हो गया बिना किसी कारण, बिना कुछ किए। तो दोस्तों ऐसी जगह पे क्या होता है दोस्तों, विभावना अलंकार आ जाता है। जैसे बिन पद चले सुनीक बिन काना, कर बिन करम कर विधि नाना दोस्तों, तो इसमें क्या हो जाएगा, विभावना अलंकार हो जाएगा दोस्तों। तो एक बार दोस्तों मैं फिर से आपको रिपीट करा दूं, ये हमारा सबसे पहले हमने क्या देखा, उपमा अलंकार। तो उपमा अलंकार में क्या होता है दोस्तों, सात सी सम समान आ जाए, जैसे चांद सा रोशन चेहरा, झील सी नीली आंखें, ये हमारा क्या हो जाएगा, उपमा अलंकार हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और इसमें जनु जानो जनो, मनु मानो मनहु दोस्तों। आगे हमने क्या देखा, अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ाकर बात की जाए। रूपक अलंकार में सासी से अगर योजक चिन्ह के साथ नहीं आ रहा है और योजक चिन्ह दो शब्दों के बीच लगा है तो वो आपका रूपक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। साथ में ही विभावना में क्या दोस्तों, बढ़ा चढ़ाकर बात की जाए तो वो विभावना अलंकार हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों शब्द अलंकार के टाइप जो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं दोस्तों आपके लिए।
तो अनुप्रास अलंकार जिसमें व्यंजन वर्णों की आवृत्ति हो दोस्तों, क्या व्यंजन वर्णों की, स्वर वर्णों की नहीं, व्यंजन वर्णों की आवृत्ति हो, मतलब बार बार अगर एक ही वर्ण बार बार आए एक पंक्ति में, बार बार एक ही वर्ण आए तो वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। जैसे चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, तो दोस्तों चा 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 ये कई बार आ जा रहा है, एक ही पंक्ति में तीन चार बार आ जा रहा है दोस्तों, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार। जैसे चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी के चम्मच से चांदनी रात में चांदनी चौक पर चांदी के चम्मच से चटनी चटाई दोस्तों, तो ये आपका क्या हो जा रहा है, चाचा चाचा बार बार आ रहा है दोस्तों, तो ये आपका क्या है, अनुप्रास अलंकार ही होगा दोस्तों। तरनी तनुजा तट तमाल तरुबर बहु छाए, इसमें ताकी आवृत्ति बार बार हो रही है तो ये आपका क्या हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। चर्र मर्र खुल गए अर्र स्फुटों से, तो दोस्तों इसमें चा चा और राकी, राकी क्या हो रही है दोस्तों, आवृत्ति बार बार हो रही है, बार बार आ रहा है, तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। चौथा जो एग्जाम्पल है वो भी हम देख लेते हैं। बंदों गुरुपद पदम परागा सुरुचित सुबास सरस अनुरागा दोस्तों, तो इसमें हमारी क्या हो रही है, पा की पा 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 तीन बार आ रहा है ये, और दा की भी आवृत्ति हो रही है दोस्तों, इसमें सा की भी आवृत्ति हो रही है, बार बार आ रहा है, तो दोस्तों ये क्या हो जा रहा है, हमारा अनुप्रास अलंकार हो जाता है दोस्तों। अब दोस्तों देख लेते हैं यमक अलंकार। यमक अलंकार में दोस्तों क्या होता है दोस्तों कि जहाँ एक शब्द एक से अधिक बार आए, एक शब्द अगर एक से अधिक बार आए और उसके अर्थ क्या हो, अलग अलग हो दोस्तों, उसके अर्थ क्या हो दोस्तों, अलग अलग हो, तो हमारा वहाँ पर क्या होता है, यमक अलंकार होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम देख सकते हैं, कनक कनकते सौगुनी मादकता अधिकाय, बा खाए बौराए जग या पाए बौराए दोस्तों। तो दोस्तों अगर यहाँ पे जो कनक कनक दो शब्द दिए हैं, लेकिन इनका जो अर्थ है वो अलग अलग है दोस्तों। एक कनक का अर्थ है धतूरा, एक कनक का अर्थ है धतूरा, और एक कनक का अर्थ है क्या, सोना दोस्तों। एक कनक का अर्थ क्या है दोस्तों, सोना दोस्तों। दोस्तों अगर दो शब्द आए, मतलब एक जैसे शब्द बार बार आए, दो, दो या दो से अधिक बार आए दोस्तों, और उनका अर्थ अलग अलग हो, मतलब एक कनक का दूसरा अर्थ है और दूसरे कनक का दूसरा अर्थ है, तो दोस्तों ऐसी जगह पर क्या पाया जाएगा दोस्तों, यमक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। जैसे जेते तुम तारे तेते नभ में ना तारे दोस्तों, इसमें तारे का दूसरा अर्थ है और इस तारे का दूसरा अर्थ है। यहाँ पे नभ में मतलब आकाश में बहुत सारे तारे हैं, और जेते तुम तारे उतने तारण नहीं हो आप, या उतने तारण हो आप जितने नभ में आकाश में तारे नहीं हैं। तो दोस्तों यहाँ पर तारे एक ही शब्द दिया है लेकिन इसके अर्थ अलग अलग हैं दोस्तों, तो ये आपका क्या हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा। और जैसे दोस्तों बहुत ही फेमस एग्जाम्पल, सजना है मुझे सजना के लिए दोस्तों, तो सजना यहाँ पे दूसरा अर्थ है और यहाँ पे सजना मतलब सजना है मुझे, सुसज्जित होना है, एक सजना का अर्थ ये हो गया। और सजना मतलब अपने पति देव के लिए, जैसी औरतें जो होती है हमारी करवा चौथ होती है, करवा चौथ पे औरतें जो होती हैं अपने सजना के लिए सजती हैं, तो एक सजना का अर्थ सुसज्जित होना, संभलना, और एक सजना का अर्थ क्या हो गया, पतिदेव अपने सजना के लिए सजना। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया, दोनों शब्दों का अर्थ जो एक जैसे हैं, अलग-अलग शब्द हैं तो अलग-अलग अर्थ है दोस्तों। एक जैसे शब्दों का अलग-अलग अर्थ है, दो बार आए तो दो अर्थ हैं दोस्तों। तो जितनी बार आते हैं उतने ही अर्थ होते हैं, तो वो आपका क्या होता है दोस्तों, यमक अलंकार हो जाएगा दोस्तों। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे, और अगर आप चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो तुरंत आपको मिल जाए दोस्तों। क्योंकि मैं सारी टॉपिक्स की ट्रिक करा रहा हूं दोस्तों, तो आप अगर सारी देख लेंगे तो आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाने वाला है दोस्तों। तो नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं श्लेष अलंकार दोस्तों। तो श्लेष अलंकार की क्या होगी ट्रिक, वो भी देख लेते हैं। तो श्लेष अलंकार क्या है, इसकी जो ट्रिक होगी दोस्तों वो होगी जहाँ एक ही शब्द के अनेक अर्थ हों, जहाँ पर एक ही शब्द के अनेक अर्थ हों। कोई शब्द अगर एक बार ही दिया है तो उसके अर्थ अलग-अलग हों, अलग-अलग प्रसंग में, अलग-अलग प्रसंग में क्या हो दोस्तों, अलग-अलग शब्द जो है अर्थ हों। जब मतलब एक शब्द में एक से अधिक अर्थ जुड़े हों, एक शब्द में एक से अधिक जुड़े हों। जैसे ये एग्जाम्पल दिया है, इसमें पानी दिया है, रहमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून दोस्तों। तो जैसे हम कह सकते हैं जहाँ कोई शब्द एक ही बार प्रयुक्त हो किंतु उसके प्रसंग में क्या हो, भेद हो, उसके अर्थ अलग-अलग हो, तो वो आपका क्या होता है दोस्तों, श्लेष अलंकार होता है दोस्तों। दोस्तों मैं जैसा कि आपको बता दूं, यहाँ पे ये पानी दिया तो पानी का इसका अर्थ जो है चमक भी है, क्या है दोस्तों, चमक भी है, प्रतिष्ठा भी है, क्या है दोस्तों, प्रतिष्ठा भी है, और हमारा क्या है, जल भी है पानी का अर्थ। तो दोस्तों एक ही शब्द के जो है कई अर्थ निकल रहे हैं दोस्तों। मतलब मोती के लिए पानी का अर्थ क्या निकल रहा है, चमक। मोती के लिए मोती चमकता है तो पानी का अर्थ हो गया चमक। और हमारा मानुष के लिए दोस्तों क्या हो जाएगा, मानुष के लिए हो जाएगा प्रतिष्ठा। और हमारा जो है चुन के लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, जल। चुन के लिए क्या हो जाएगा, जल दोस्तों। तो पानी के अलग-अलग शब्दों के लिए अलग-अलग प्रसंग में अलग-अलग अर्थ अगर होते हैं, अलग-अलग शब्दों के मतलब एक ही शब्द के अलग-अलग प्रसंग में अलग-अलग अर्थ होते हैं, तो वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, श्लेष अलंकार हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को क्या करेंगे, लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और अगर आप चैनल पे नए हैं दोस्तों तो चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। सो thank you दोस्तों, thank you for watching.